इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं इंडिया के Best Gold और Silver ETF के बारे में, जहां पे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो देखिए, लोग इक्विटी के अंदर निवेश तो करते हैं लेकिन गोल्ड और यहाँ पे सिल्वर को इग्नोर करते हैं, जबकि अगर आप इस साल का रिटर्न देखेंगे तो गोल्ड ने सबसे ज़्यादा यहाँ पे रिटर्न निकाल के दिया है। तो देखिए, चलिए पहले हम लोग एडवांटेज की बात कर लेते हैं कि आखिर गोल्ड और सिल्वर के जो ईटीएफ्स होते हैं उसके अंदर क्या एडवांटेज मिलते हैं, क्योंकि वैसे तो आपके पास में बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, जैसे आप आरबीआई के गोल्ड बॉन्ड्स खरीद लो, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर लो, फिजिकल गोल्ड को परचेज कर सकते हो, या फिर आजकल डिजिटल गोल्ड भी चल रहा है। तो इन सब में ईटीएफ आपको क्या ऐसे बेनिफिट देता है जिसके अपने आप में ही कुछ प्रोज है। तो देखिए, पहली चीज तो मुझे इसकी सबसे बढ़िया बात क्या लगती है कि आप इंस्टेंटली बाय और सेल कर सकते हो। जी हाँ, तो देखिए ड्यूरिंग द मार्केट आवर्स, यानी सुबह के 9 बजे से लेकर दोपहर के 3 बजे तक जब भी मार्केट यहाँ पे ओपन होता है, आप वन क्लिक के ऊपर कोई भी ईटीएफ को बाय और सेल कर सकते हो। और अच्छी बात क्या है, इमरजेंसी के अंदर अगर आपको पैसों की रिक्वायरमेंट भी है तो इंस्टेंटली आपका जो पैसा आपके वॉलेट के अंदर आ जाता है और सीधा वहां से बैंक अकाउंट में आप ट्रांसफर कर सकते हो। मतलब 2 दिन के अंदर आप पूरा का पूरा अपना ईटीएफ यहाँ पे निकाल सकते हो। जबकि ये चीजें जो है, अगर म्यूचुअल फंड की भी बात करूँ तो वहाँ पे इंस्टेंटली नहीं होता है, वहाँ पे थोड़ा बहुत टाइम लगता है। इसके अलावा आरबीआई के अगर मैं गोल्ड बॉन्ड्स की बात करूँ तो वहाँ पे तो आपका पैसा ही ब्लॉक हो जाता है, और फिजिकल गोल्ड में भी आपको जो है बेसिकली मेकिंग चार्जेस वगैरह वो सारी चीजें देने के बाद में आपको बेचना पड़ता है, और डिजिटल गोल्ड में तो बेसिकली कमीशन वगैरह काफी ज्यादा रहते हैं। इसके अलावा यहाँ पे अगर मैं ब्रोकरेज की बात करूँ या एक्सपेंस रेशियो की बात करूँ तो वो भी बिल्कुल कम होता है। अगर आप एक म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करते हो या फिर लेट सपोज कोई और भी तरीका अपनाते हो तो उन सभी के अंदर आपका यहाँ पे जो कॉस्ट है बाइंग करने की वो सबसे कम आती है। इसके अलावा इस गोल्ड के ईटीएफ जो है यहाँ पे स्टेबल होते हैं, ज्यादा वॉलेटिलिटी नेचर के नहीं होते हैं। तो अगर आप स्टॉक्स और अपने मान लीजिए ईटीएफ वगैरह में भी निवेश कर रहे हो इक्विटी वाले के अंदर, तो गोल्ड और सिल्वर को भी आपको कंसिडर करना चाहिए। इसके अलावा इस अगर मैं ट्रेडिंग की बात करूँ तो स्पेशली ट्रेडिंग में भी यहाँ पे आप गोल्ड और सिल्वर के ईटीएफ को यूज कर सकते हो। आप सेम डे के ऊपर खरीद के शाम को बेच सकते हो या स्विंग ट्रेड भी कर सकते हो। मान लीजिए आपने वन वीक के लिए खरीद लिया, वन मंथ के लिए खरीद लिया। और मैं टैक्सेस की बात करूँ तो इसके ऊपर twenty percent long term capital gain लगता है, लेकिन इसमें आपको इंडेक्सेशन का बेनिफिट मिल जाता है, यानी इन्फ्लेशन के अगेंस्ट में जो भी होगा बेसिकली उसका आपको यहाँ पे बेनिफिट मिल जाता है। और थ्री इयर्स का पीरियड रहता है, तीन साल से अगर आप पहले बेचोगे तो आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन लगेगा। और अच्छी बात बताई क्या है, अभी बजट 2023 के अंदर सात लाख रुपए की लिमिट हो गई है टैक्सेस के ऊपर, तो यहाँ पे आपकी जो भी टैक्स वगैरह लगेगा, तो अगर आपकी आईटीआर अगर छह से सात लाख की आप भरते हो तो आपका टैक्स यहाँ पे लगने वाला ही नहीं है। इसके अंदर नंबर वन के ऊपर जो आता है वो आता है सिंपली गोल्ड बीस, जो कि मेरा भी वन ऑफ द फेवरेट है। ये निप्पॉन इंडिया एएमसी इसको हैंडल करता है। हम लोगों ने शॉर्टलिस्ट को ऐसे ही किया है, इसमें लिक्विडिटी सबसे ज्यादा हाई है और एक्सपेंस रेशियो भी यहाँ पे ठीक ठाक है, बिल्कुल गोल्ड को ट्रैक करता है, आपको लिक्विडिटी की भी कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। एक साल के रिटर्न की बात करूँ thirteen point two seven percent का रिटर्न जनरेट करके दिया है। पिछले पांच साल में भी आप देख सकते हो अस्सी परसेंट यहाँ पे इसमें गेन कमा के दिया है। प्लस अगर आप ऐसे भी करते हैं पिछले पांच सालों के अंदर तो आपका पैसा जो है थर्टी परसेंट से भी ज्यादा यहाँ पे ग्रो हो जाता है। वीडियो के अंदर आगे बढ़ने से पहले मैं थैंक्स करना चाहूंगा हमारे नॉलेज पार्टनर FinGrad को। FinGrad एक लर्निंग प्लेटफॉर्म है specially for the traders and the investor, जहां पे आप fundamental analyst, technical analyst, option trading, future trading Candle sticks patterns, commodity trading, mutual fund और वैल्यू इन्वेस्टिंग को बड़ी आसानी से सीख सकते हैं। यहाँ पर आपको मिलेंगे 65 से भी ज्यादा कोर्सेस और वेबिनार्स जो कि इंडिया के डेडिकेट फाइनेंस एक्सपर्ट्स और टॉप यूट्यूबर्स ने यहाँ पे क्रिएट किए हैं, जिसके अंदर अभिषेक कर, देवांग माहेश्वरी, सीए मनीष सिंह, हितेश सांगी जैसे कई सारे जो है टॉप यूट्यूबर और एक्सपर्ट है जो आपको बिगनर से लेकर एडवांस लेवल तक की ट्रेडिंग और यहाँ पे इन्वेस्टिंग सिखाने वाले हैं। और गाइस सबसे अच्छी बात, सिंपली आपको साइन अप करना है और आपको फ्री ऑफ द कॉस्ट यहाँ पे 5 कोर्सेज लाइफ टाइम एक्सेस करने को मिल जाएंगे और साथ में 3 वेबिनार्स भी। इनके गाइस अगर मैं प्रीमियम यहाँ पे सब्सक्रिप्शन की बात करूं तो काफी ज्यादा अफोर्डेबल प्राइस है। ट्रिपल नाइन के अंदर आपको सारे ही कोर्सेज का 3 मंथ के लिए अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाता है। प्रीमियम के अंदर वन सेवन डबल नाइन के अंदर आपको 6 मंथ के लिए एक्सेस मिल जाएगा और एलाइट प्लान के अंदर टू सेवन डबल नाइन के अंदर आपको पूरे साल भर के लिए एक्सेस मिल जाएगा। साथ में गाइस ये लोग आपको कोर्स कंप्लीशन सर्टिफिकेट और डाउट रिजोल्यूशन जैसी फैसिलिटी भी यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। तो गाइस देर किस बात के, लिंक मैं आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं। अभी फ्री ऑफ द कॉस्ट को साइन अप कीजिए और यहाँ पे इतने सारे एक्सपर्ट्स के साथ में अपनी ट्रेडिंग और अपनी इन्वेस्टिंग जर्नी की लर्निंग शुरुआत कीजिए। इसके अलावा गाइस सेकंड नंबर पे जो आता है वो आता है एसबीआई का ईटीएफ गोल्ड। तो अगर देखिए अगर आप इक्विटी की भी बात करते हैं ना तो वहां पे भी सबसे नंबर 1 पे हमेशा निफ्टी का निफ्टी 20 रहता है जो कि निप्पॉन इंडिया हैंडल करता है और सेकंड नंबर पे हमेशा एसबीआई का रहता है। तो यहाँ पे भी सेम कहानी है। गोल्ड के अंदर भी यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे निप्पॉन है और सेकंड नंबर पे एसबीआई का ईटीएफ गोल्ड है। इसमें भी अगर आप रिटर्न देखेंगे आपको ऑलमोस्ट जितना निप्पॉन प्रोवाइड करता है उतना ही ये प्रोवाइड करेगा। साथ में अगर आप एक्सपेंस रेशियो देखेंगे तो 0.64% का यहाँ पे एक्सपेंस रेशियो है, जबकि हम लोगों ने गोल्ड भी इसका 0.80 देखा था, तो थोड़ा बहुत यहाँ पे एसबीआई के ईटीएफ के अंदर आपको कम मिलने वाला है। गाइस थर्ड नंबर पे है कोटक का गोल्ड ईटीएफ। इसके भी गाइस अगर आप रिटर्न देखेंगे ऑलमोस्ट आपको सेम मिलने वाले हैं, थोड़ा बहुत आपको ट्रैकिंग एरर देखने को मिल सकता है। लिक्विडिटी इसके अंदर यहाँ पे हाई है, बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक्सपेंस रेशियो की बात करूँ तो 0.55% है, तो कंपेयर टू निप्पॉन यहाँ पे काफी कम है। इसके अलावा गाइस फोर्थ नंबर पे एचडीएफसी का गोल्ड ईटीएफ। तो यहाँ पे एचडीएफसी एएमसी इसको हैंडल करती है। रिटर्न्स अगर आप देखेंगे तो देखिए आपको स्लाइटली केवल पॉइंट्स के अंदर रिटर्न्स में आपको डिफरेंस देखने को मिल सकता है, जो कि हम लोग ट्रैकिंग एरर मान सकते हैं। इसके अलावा लिक्विडिटी इसके अंदर हाई है और एक्सपेंस रेशियो यहाँ पे 0.59% का है। फिफ्थ नंबर पे है गाइस आईसीआईसीआई का गोल्ड प्रूडेंशियल ईटीएफ और गाइस इसको आईसीआईसीआई एएमसी यहाँ पे हैंडल करती है। रिटर्न्स की बात करें तो सेम आपको रिटर्न देखने को मिल जाएगा, एक्सपेंस रेशियो 0.50 का है और लिक्विडिटी यहाँ पे हाई मिलने वाली है। गाइस हम लोग बात करते हैं सिल्वर ईटीएफ्स की, तो देखिए silver etf अभी 2022 से ही इंट्रोड्यूस किए गए थे और इसमें भी सबसे नंबर 1 पे जो नाम आता है वो निप्पॉन इंडिया का ही आता है। निप्पॉन इंडिया का silver etf जिसको हम लोग सिल्वर 20 भी यहाँ पे बोलते हैं। एक साल के अगर मैं रिटर्न की बात करूँ तो डिसेंट रिटर्न है, 3.04% का रिटर्न है और गाइस यहाँ पे लिक्विडिटी आपको हाई मिल जाएगी। एक्सपेंस रेशियो की बात करूँ तो 0.51% का एक्सपेंस रेशियो है। सेकंड नंबर पे गाइस आता है आईसीआईसीआई के प्रूडेंशियल का silver etf जिसको आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल एएमसी हैंडल करती है। रिटर्न्स आपको ऑलमोस्ट सेम देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे भी लिक्विडिटी एकदम आपको हाई मिलने वाली है। एक्सपेंस रेशियो जस्ट 0.40% है। इसके अलावा गाइस थर्ड नंबर पे आपका आदित्य बिरला का सन लाइफ ईटीएफ और ये भी गाइस यहाँ पे अगर मैं ईटीएफ की बात करूं ये भी सेम कहानी है। एक साल का आपको रिटर्न यहाँ पे सेम देखने को मिल जाएगा। लिक्विडिटी इसके अंदर भी बिल्कुल हाई है और एक्सपेंस रेशियो की बात करूं जस्ट परसेंट का यहाँ पे एक्सपेंस रेशियो है। गाइस ये थे यहाँ पे कुछ गोल्ड और सिल्वर के ईटीएफ जिसके अंदर आप निवेश कर सकते हैं। अगर मैं टॉप रैंकिंग की बात करूं तो देखिए सिंपली गोल्ड बीस हो गया, गोल्ड के अंदर बात करूं, सिल्वर बीस हो गया, सिल्वर के अंदर बात करूं। इसके अलावा मैंने आपको जितने भी एएमसी के बताए, नाम बताए, उसमें आप सिंपली एक्सपेंस रेशियो को बेसिकली कंपेयर कर सकते हो। लेकिन देखिए उसके अगेंस्ट में आपको थोड़ा बहुत ट्रैकिंग एरर वगैरह भी देखने को मिल जाएगा। और मेरी जो सेशन रहेगी वो हमेशा गोल्ड बीस और सिंपली सिल्वर बीस के साथ में रहेगी, जिसके अंदर आप आंख बंद के बंद करके यहाँ पे पैसा लगा सकते हो और डेफिनेटली ये लॉन्ग टर्म के लिए भी आपको जो है बेनिफिशियल वगैरह देने वाला है। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.